भारत के सबसे खतरनाक रेलवे ट्रैक्स जहां जाने के लिए हिम्मत चाहिए होती है। Number 10, Mumbai Goa railway route. Mandvi express द्वारा मुंबई से गोवा का सफर आपके लिए नेचर के बीच सफर करने जैसा होगा। इस रूट का सफर करते हुए आप घने जंगलों, झरनों और खतरनाक रेलवे ट्रैक का मजा ले सकते हैं। इस रूट पर जहां एक और आपको ऊंची पहाड़ियां दिखाई देंगी, वहीं दूसरी ओर घने बादलों और पेड़ों से ढकी गहरी खाई, बानवे सुरंगों और 2000 पुलों के बीच से होकर जाने वाली ये ट्रेन आपको समुद्र के भी कैप्टिवेटिंग व्यू दिखाएगी। इस रूट पर सफर करना आपके लिए नेचर की असली खूबसूरती को देखने और आंखों और मन को शांति दिलाने वाला होगा। नंबर नौ, कोंकण रेल रूट। पहाड़ियां, झरने और कई नदियों के ऊपर बने खूबसूरत पुल से गुजरती इस ट्रेन का सफर आपकी दिल की धड़कन को बढ़ा देगा। इस ट्रेन के सफर में आपको प्राकृतिक सुंदरता भरपूर देखने को मिलती है, लेकिन उससे भी ज्यादा डर लगता है क्योंकि यह ट्रेन सफर काफी ज्यादा खतरनाक भी होता है। नंबर आठ, Chennai Rameswaram railway route. Chennai को रामेश्वरम से जोड़ने वाला ये रेलवे ब्रिज 1914 में बनाया गया था। जब ये ब्रिज बनकर तैयार हुआ तो ये अपने आप में इंजीनियरिंग का बेहद खास नमूना बनकर सामने आया था। कंक्रीट के खंभों पर बने इस पुल की बात करें तो ये समुद्र के एक पार से दूसरे पार पर्यटकों को लेकर जाता है। पुल से गुजरती हुई ट्रेन आपको समुद्री लहरों की सुंदरता का ब्यूटीफुल व्यू दिखलाएंगी। हालांकि इन इठलाती लहरों के बीच ट्रेन का ये सफर बहुत खतरनाक भी साबित होता है। समुद्र में होने के कारण अक्सर यहाँ का मौसम खराब हो जाता है और बारिश या धुंध के कारण पुल पर चलती ट्रेनों को आगे का रास्ता साफ दिखाई नहीं देता। यही कारण है कि इस पुल पर आने के बाद ट्रेन की गति बेहद धीमी कर दी जाती है। नंबर सात, Matheran hill railway. Matheran hill railway एक नैरो गेज रेलवे है जो महाराष्ट्र में नेरल से माथेरान तक चलती है। ट्रैक में बीस में से एक की खड़ी ढाल है, जिससे ट्रेन के लिए पहाड़ी पर चढ़ना मुश्किल हो जाता है। ट्रैक में कई तीखे घुमाव और मोड़ भी हैं जो इसे यात्रियों के लिए एक चुनौतीपूर्ण सवारी बनाते हैं। नंबर छह, कालका शिमला टॉय ट्रेन। कालका भारत के सबसे मशहूर रेलवे स्टेशन में से एक है। कालका जाते हुए टॉय ट्रेन का यह सफर आपकी जिंदगी का सबसे सुंदर सफर साबित हो सकता है। इस रूट पर चलने वाली ट्रेन और यहाँ के ब्यूटीफुल नजारे आपके अंदर के बच्चे को जगा देंगे। छियानवे किलोमीटर लंबा ये रास्ता 1902 में बनाना शुरू हुआ था। इस रूट पर सफर करते हुए आप 102 सुरंगों और बयासी पुलों से होकर गुजरते हैं। इतना ही नहीं, Guinness book of world record में भी इस रूट और ट्रेन का नाम सबसे ऊंचाई पर सबसे तेज चलने वाली ट्रेन के नाम से भी दर्ज किया गया है। इस ट्रेन में सफर के दौरान मजा तो बहुत आता है, लेकिन डर भी हद से ज्यादा लगता है। नंबर पांच, Darjeeling Himalayan railway. Darjeeling Himalayan railway, जिसे टॉय ट्रेन के नाम से भी जाना जाता है, एक नैरो गेज रेलवे है जो दार्जिलिंग के पहाड़ी इलाकों से होकर गुजरती है। ट्रैक अपने तीखे मोड़, खड़ी ढाल और संकरी सुरंगों के लिए जाना जाता है, जो इसे भारत के सबसे खतरनाक रेलवे ट्रैक में से एक बनाते हैं। टॉय ट्रेन 12 किलोमीटर प्रति घंटा की अधिकतम गति से चलती है और यात्रियों को सलाह दी जाती है कि वे यात्रा के दौरान कसकर पकड़ें। नंबर चार, Guwahati Silchar railway. Guwahati Silchar railway एक ब्रॉड गेज रेलवे ट्रैक है जो असम में गुवाहाटी को मिजोरम में सिलचर से जोड़ता है। ये रेलवे ट्रैक अपनी कई सुरंगों, पुलों और तीखे मोड़ों के लिए जाना जाता है, जिस वजह से इस ट्रेन में बैठे यात्रियों को डर और एडवेंचर दोनों का एहसास एक साथ होता है। नंबर तीन, लुमडिंग सिलचर रूट। घने जंगल और गहरी खाई के ऊपर से गुजरती लुमडिंग से सिलचर तक की ट्रेन का सफर आपको हमेशा याद रहेगा, क्योंकि इस सफर में ट्रेन ऐसी ऐसी खतरनाक पटरियों से गुजरती है कि देखकर आपका दिल कांप उठेगा और आपको अपनी मौत सामने नजर आएगी। लेकिन यह ट्रेन इतनी खतरनाक जगहों पर जाने के बावजूद भी सुरक्षित रहती है। Number दो, Nilgiri mountain railway. Nilgiri mountain railway एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है जो तमिलनाडु में मेट्टुपलम से ऊटी तक चलता है। ट्रैक में बारह में एक का ढाल है, जो इसे एशिया में सबसे खड़ी रेलवे पटरियों में से एक बनाता है। ट्रैक में कई तीखे घुमाव और मोड़ भी हैं, जिनकी वजह से काफी खतरनाक माहौल में यह ट्रेन चलती है। नंबर एक, Barauni Kumar Dhubi railway. Barauni Kumar Dhubi railway एक छोटी रेलवे लाइन है जो छोटा नागपुर पठार से होकर गुजरती है। यह ट्रैक गहरे जंगलों, खड़ी पहाड़ियों और संकरी घाटियों से होकर गुजरता है, जो इसे भारत के सबसे खतरनाक रेलवे ट्रैक में से एक बनाता है। यहाँ ट्रेन ड्राइवर्स को तीखे मोड़ों और खड़ी ढलानों पर चलते समय ज्यादा सावधानी बरतने की जरूरत होती है। अब यहाँ तक वीडियो देख ली है तो फिर वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। धन्यवाद।